नमस्कार दोस्तों मैं क्रिश्ट नमरती आप सभी का सौगत करता हूँ लड़ने मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप जो है HDFC Securities का अगर आपने अकाउंट ओपन किया है तो कैसे आप fund transfer कर सकते हो वीडियो देखते रहो यह दिक्कत होगी आपको और first time अकाउंट ओपन करते हो तो वीडियो देखते रहो वीडियो अच्छा लाएक रिपाल लाइक करना सबस्क्राइब करना और सेयर करना सबसे पहले HDFC Sec.com मैंने first time कैसे login करते हैं कैसे trade करते हैं कैसे account activate करते हैं उसका मैंने वीडियो बना दिया है link description में है account opening का नहीं है तो वहाँ पर जाकर account opening कर सकते हो मैं यहाँ पर HDFC Sec.com मैंने open कर लिया login का option इस पर मैं click कर रहा हूँ click करने के बाद आपको trading idea आएगा उससे login नहीं करना मैंने forget username पर बता रखा है username कैसे find करना है वो username यहाँ पुट कर दो password जो set किया वो पुट कर दो date of birth, dd, mm, yy yy format पुट कर दो और login के option पर आप click कर दो यह login पर click करने के बाद यह आपको login हो चुका है मैंने हाल में fund add किया है अगर आपका HDFC securities और HDFC bank account दोनों link है तो आपको कोई दिक्कत की बात नहीं है आपको कोई fund add नहीं करना वो automatic आपका get balance आपके directly bank account से वो ले लेगा आपको सिर्फ confirm and hold करना है जैसी आप confirm and hold करोगे आपका directly HDFC bank account से आपका HDFC trading account link है वो automatic fetch कर लेगा आपका कि जो यह पैसा है मैं बोल लाओ कि मैरा Quotec महंदरा bank link है तो यह fetch करने के लिए authorized नहीं है समझगे तो यहां से आप fund add नहीं कर सकते get balance पे click करोगे तो यहां पे देखो यह feature जो सिर्फ SDFC net banking के लिए available है जायर सी बात है, same security, same bank है तो feature available होगा सब fund कैसे add करना है trading balance यहां पे आपको दिख जाएगा simple है, यह तो trading balance पे click कर दो यह limit पे आजाओ, limit पे आने कवाद fund limit का option दिख रहा होगा इस पे आप click कर देना जैसे ही click करोगे सब कुछ यहां पे दिख जाएगा यह आपका है, full hold, release fund transfer यहां पे option दिख रहा है, इस पे आपको click करना है जैसे ही आप click करोगे, यहां पे देखो Kotec Mahindra bank है, bank count है आपका go के option पे click करना, simple यहां पे cancel कर रहा है, limit का option पे आना है fund limit पे आना है, या फिर trading limit पे click करो यही open हो जाएगा, fund hold and release का option दिख रहा है इस पे आपको click करना है, Kotec Mahindra bank bank count number दिख रहा है, go के option पे click करो जैसे click करोगे, यहां पे देखो net hold amount इतना है आपका, maximum release amount कुछ भी नहीं है अगर release करना होगा, तो release कर सकते हो release का वीडियो में रग से लियाओंगा, पहले fund add कैसे करते हैं वो देख लो मैंने मालो यहां पे 500 something दिख रहा है, मैंने 400 something रूपीज का ETF बाई किया हुआ है first rate के लिए, आप जैसे first rate कैसे करते हैं, मैंने वीडियो बनाय हुआ है जाकि आप देख लो वहाँ पे, amount जो भी आपको add करना मालो यहां पे 100 डाला हूँ कुछ भी डाला हूँ यहां पे, जैसे आप transfer पे click करोगे, यह आपका user ID, password पूछेगा जो bank account अपने link किया है, अपना user ID और password पुट करो, login कर लो जैसे login करोगे, OTP आगा, आपके registered mobile number पे, OTP पुट करना, verified option पे click करना पुट करने का, verified option पे, OTP पुट करने का बाद, verified option पे click कर दो, आप, जैसे click करोगे, यह आपको देखो, आपको आ चुका है, balance कितना available है, आपको bank account क्या है, आपका remark में जो भी लिखना होगा, वो depend करता कि आपका क्या बोलते है, bank account में remark पूसता है, नहीं zero eight हो गया है, यहाँ पे click करोगे, सीधा यह open हो जागा, यहाँ पर limit पे click करके, fund balance पे click करना, fund limit पे click करना, यहाँ पर विगे दिख जाएगा, यहाँ पर यहाँ पर दिखने वाला है, तो ऐसे करके आप यहाँ पर fund add कर सकते हो, whole withdraw कैसे करना, withdraw का मैं एक सी वीडियो भी ले आऊँगा, यहाँ पर equity पर देखो, यहाँ पर order book पर जाओ, order book पर आपको दिख जाएगा, जो भी अपने execute किया होगा है, जो भी trade execute कियोगा है, ऐसे करके जो यह first time आप fund add कर सकते हो, HDFC Securities में, अगर आपको fund add करना, जो भी आपको buy करना है, आपको बस hold and hold पे click करें, आपको काम हो जाएगा, आपको नया fund add नहीं करना, यह non HDFC bank account holder के लिए है, मैंने बता दिया, ऐसे fund add करो, trading कैसे करना बता दिया मैंने, तो first time ऐसे fund add करो, जो भी आपको buy sell करना है, उसका वीडियो में ले आ आपको समय में आ जाएगा, तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ, वीडियो आपको अच्छा लगाओ, वीडियो अच्छा लगाओ, वीडियो अच्छा लगाओ, कि आपको लाइक करें, सब्स्ट्राइब करें, ट्रेडिंग और डिमेटिक आउनलिंग जाएव वीडियो के description सब्सक्राइब करें, वहाँ में जाएगा ओपन कर सकते हो, कुछ भी साहिता होता है, मैं नाइट को एट वीडियो लाइवाता हूँ, वहाँ पर आपके पूछे लेना, सब्सक्राइब करें, टेलिग्राम, इंस्ट्राग्राम, फेस्बुक, ट्विटर, जाहां भी आपको लर्णिंग मेरे देखिए, जोआन के लो तो तक लिए दोस्तों, तान्यवाद